स्टिवमा सोलेशन चेप्टर 15 वेव मोशन क्वेशन नुबर 22 इन दे अर्रेंजमेंट शोन इन फिगर दे स्टिंग हैसर मास 4.5 ग्राम हाव मच टाइम विली टेक फोर ट्रांसवर्स डिस्ट इस्ट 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 इस प्रोर तो रिच द पूली ओके तो अपने को क् क्रेम करने में क्यों में टैम लाएगा यह अपना कॉश्शन हैो पैसली काम करते हैं यहां पर गवाल लिख लेते हैं अपने मास किमें क माश कियों है प्सिर पूइंट एटं यह ऐस इस disse ii का लेंथ देखेंगे इस तो टूमीटर यहाद यहाँ पर 27 आपना पर टूपी ओ cm यह string का length है तो यहां से अपना यह total mass है और यह length है तो अपना mass पर length आजा है कितना total mass upon length total mass कितना 4.8 और total length यह meter में है 2.25 और इसको 4.8 गिवन है तो इसको sorry यह 4.5 है 4.5 ग्राम इसको ग्राम को क्या लिख सकते है किलो ग्राम में लिखने के लिए 10 की पाउर माइनस 3 से मल्टिप्लाई कर देते है तो अपना m आ जाएगा 2 into 10 की पाउर माइनस 3 kg पर मिटर यह अपना mass pendant length आ गया अब दूसरा tension find कर लेते है देखो string एक ही string है तो tension पूरी string में same रहेगा यहाँ पर नीचे mg force लग रहा है उपर tension लग रहा है तो tension किसके को लोगा mg के equal m कितना है 2 g कितना 10 तो tension कितना आ जाएगा 20 newton tension अपने क्या आएगा 20 newton अपने पास speed आ जाएगे speed क्या आएगा root t by mass pendant length t कितना है 20 newton speed क्या sorry mass pendant length 10 की पाउर 2 into 10 की पाउर minus 3 तो 1 into 10 की पाउर 4 हो जाएगा तो v is equal to root 10 की पाउर 4 तो v आ जाएगा 100 meter per second okay और यहां से यहां जाने में time कितना लएगा तो distance कितना दे रखा है distance है 2 meter और time पूछा है तो time क्या आ जाएगा distance by speed distance 2 meter speed 100 तो कितना आ जाएगा answer 0.02 second